गुड मॉर्निंग एवरीवन, आप सभी लोगों का स्वागत है। आज चौदह मई है तो डेली न्यूज़पेपर एनालिसिस में आज हम लोग देखेंगे दैनिक जागरण राष्ट्रीय संस्करण और जनसत्ता जनसत्ता के न्यूज़ में प्रीलिम्स, मेंस, इंटरव्यू और न्यूज़ के साथ साथ निबंध के कौन कौन से टॉपिक कवर किए गए, ताकि आप आने वाले एग्जाम के लिए रणनीतियाँ अपना तय कर सकें। आज के टॉपिक में हम लोग बात करने वाले हैं प्रदूषण में रहना जीवन के मौलिक अधिकारों का उल्लंघन है या सुप्रीम कोर्ट में फिर चर्चा का विषय बना हुआ है। तो इसके संदर्भ को हम समझने का प्रयास करेंगे। एफटीए वाले देशों से पाँच वर्षों में आयात अड़तीस प्रतिशत बढ़ा है और साथ में साथ हम देखने के प्रयास करेंगे इसमें भारत और एफटीए क्या है, किन किन देशों के साथ भारत ने एफटीए किया है या किन देशों के साथ भारत ने एफटीए के समतुल्य समझौते किए हैं। और बढ़ नेक्स्ट टॉपिक को हम देखेंगे, बढ़ते जल स्तर के संकट से निपटने के लिए समुद्र में शहर यूएन हैबिटेंट की पहल का निर्माण किया गया है। तो यह नया कॉन्सेप्ट क्या है, बदलते जलवायु परिवर्तन के जो संभावनाएं हमारे आसपास हो रही है उसके संदर्भ में समझने का प्रयास करेंगे। फिर सेमीकंडक्टर में चीन को मात देने के लिए साथ आए अमेरिका और ईयू, यूरोपियन यूनियन, तो देखेंगे इसके संदर्भ को समझने का प्रयास करेंगे। साथ ही भारत में सेमीकंडक्टर की क्या स्थिति है उसे देखने का प्रयास करेंगे। ईबू ज्वालामुखी चर्चा में क्यों है इसे देखेंगे, साथ ही साथ इसके पीटी और आस्पेक्ट को समझने का प्रयास करेंगे, मेंस आस्पेक्ट को समझने का प्रयास करेंगे। अगर संपादकीय में हम बात करें तो एक सफल अर्थव्यवस्था के लिए स्वस्थ माहौल क्यों जरूरी है, इसके संदर्भ को समझेंगे। दूसरे टॉपिक में आएंगे महिला उद्यमियों की बढ़ती जगह, तो महिला सशक्तिकरण के संदर्भ में भी इसे एक टॉपिक के तौर पर देखेंगे। जो आपको ये तीनों टॉपिक है ना, मेंस और ऐसे तीनों जगह आपको काम देगा, तो इस संदर्भ में भी देखने का प्रयास करेंगे। लोकतंत्र को बदनाम करने की कोशिश की गई है, तो कैसे यह लोकतंत्र को बदनाम किया जा रहा है वर्तमान लोकसभा चुनाव में, तो इस सारे संदर्भ को समझने का प्रयास करेंगे। लोकतंत्र का बुनियादी स्तर क्या होता है, बुनियादी स्वरूप क्या होता है, बुनियादी भावना क्या होती है, उसे समझने का प्रयास करेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए, कोई भी क्वेरी हो तो दिए गए नंबर पर व्हाट्सएप कर सकते हैं, मैसेज कर सकते हैं और समस्याओं का समाधान निकाल सकते हैं। आपको किसी प्रकार का दिक्कत होता है पीटी के लेवल पर, मेंस के लेवल पर या इंटरव्यू के लेवल पर, तो आप इस समस्या के निदान के लिए इस नंबर का यूज़ कर सकते हैं। चलिए आगे हम बात करेंगे। देखिए, यूट्यूब पर इसका वीडियो बिल्कुल फ्री है, कोई चार्जेस नहीं है। आप yukti ias के यूट्यूब चैनल पर जाइएगा, फ्री वीडियो का एंजॉय कीजिएगा। पर इसके प्रीलिम्स, मेंस, इंटरव्यू ओरिएंट के साथ साथ जो पीडीएफ आप लोग को दिए जाते हैं, की पॉइंट दिए जाते हैं, प्लस आपको वीकली जो टेस्ट होता है उसमें भाग लेने के लिए आपको पाँच सौ निन्यानवे रुपये पेड करने की आवश्यकता पड़ेगी। और यह वैलिडिटी कितनी होगी, एक साल के लिए। और ख़ास खास ध्यान रखिएगा, इसके पिछले जितने दिनों से मैंने आप लोगों को करा रहा हूँ 2022-2023 का पीडीएफ आपको साथ में उपलब्ध हो जाएगा। अर्थात अभी तक 300 से अधिक पीडीएफ आपको इस पर अपलोड है, तो आपको करंट से संबंधित किसी भी टॉपिक के लिए अलग भटकने की आवश्यकता नहीं है। चलिए आगे बात करेंगे। लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, yukti ias इसको सपोर्ट कीजिएगा। और ये देखिए, डाउनलोड कर सकते हैं इस ऐप को। इस स्कैन से बारकोड को स्कैन कर लीजिएगा या description box, comment section box, Telegram channel पर सभी जगह लिंक आपको प्रोवाइड कराए गए हैं, आप लिंक से भी डाउनलोड कर सकते हैं। टेलीग्राम चैनल से जुड़िएगा, टेलीग्राम चैनल पर mcq सीरीज चल रहा है, आप लोग सभी बच्चे इसमें भाग ले सकते हैं। साथ ही साथ ध्यान रखिएगा, अगर वेबसाइट विजिट करते हैं तो जो सुविधाएं ऐप पर दी गई है वही ऐप वेबसाइट पर है, तो जिसका डेस्कटॉप वर्जन यूज़ करना आप ये इसे यूज़ कर सकते हैं। और सब्सक्राइब के साथ साथ बेल आइकन को ज़रूर दबाइएगा ताकि सभी नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। चलिए न्यूज़ पर आते हैं। न्यूज़ में देखिए बहुत इंपॉर्टेंट है। मैंने जब इस पर जब आपको इस पर सुप्रीम कोर्ट ने जब 14 और 21 के संदर्भ में व्याख्या की थी, उसी दिन मैंने बताया था कि अब जो, जो मानव अधिकार है ना, मानव अधिकार प्लस मौलिक अधिकार, उसकी परिभाषा चेंज हो जाएगी। मैंने उस दिन बताया था, उसका स्तर चेंज हो जाएगा, बदलाव आएगा, उसके सभी मानक बदलने वाले हैं। अब आने वाले समय में आपको यह समझना होगा कि शासन प्लस शासन प्लस प्रशासन को, प्रशासन को क्या करना होगा, अपने स्तर प्लस सेवा की आपूर्ति, सेवा की आपूर्ति में व्यापक, में व्यापक बदलाव करने होंगे। अब मैं ऐसा क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि जब प्रदूषण की बात होती है ना, जो बदलाव हो रहे हैं प्रदूषण में, बदलाव आ रहे हैं स्तर में, मात्रा में या उसकी सघनता में, तो आने वाले समय में यह मौलिक अधिकार जैसे 14 और आर्टिकल 21 के तहत प्लस दोनों के तहत इसे मौलिक अधिकार जैसे ही घोषित किया गया, तो आपको लगातार चुन, आपको यह कोर्ट के दरवाजे पर इसके संदर्भ देखने को मिलेंगे। इसी में एक मामला आया फिर से, दिल्ली और उसके आसपास के क्षेत्र में प्रतिदिन अट्ठाईस सौ टन कचरे अवशोषित, जो हम ट्रीटमेंट नहीं कर पा रहे हैं, उसका यहाँ पर रह जाने सुप्रीम कोर्ट ने भयानक स्थिति को करार दिया। और कल ही मैंने आप लोगों को ठोस प्रबंधन पर, ठोस कचरा पर आपको लेख के बारे में, कचरा पर क्या किया है, लेख था उसके बारे में चर्चा पर चर्चा किया, उससे पहले ई कचरा पर किया है। तो आप इस सारे संदर्भ को समझ सकते हैं कि मामला क्या है। बस समझिएगा उसकी व्यापकता से हम यह कह सकते हैं, इसके बारे में चिंतित है। सुप्रीम कोर्ट के पीठ ने कहा कि 2024 में भारत की राजधानी प्रति दिन अड़तीस सौ टन ठोस कचरा अवशोषित हो रहा है, तो 2025 में क्या होगा, 2026 में क्या होगा, या यूँ कहें हम 2047 का आंकड़ा आप लोग को दिए थे, 2047 तक की स्थिति क्या होगी, उसके आगे क्या होगी, हम 100 तक की बात करेंगे या उससे आगे क्या होगी। तो यह स्थिति में समझने का प्रयास कीजिएगा कि ठोस कचरा का प्रबंधन अति आवश्यक है।
कचरा का प्रबंधन अधिक अधिक बेहतर प्रबंधन की आवश्यकता है। इसके लिए कल लेख आया था, उसके सारे वीडियो जो अभी बच्चे नहीं देखे हैं, कल का जाके इस लेख को देखिएगा, इस संदर्भ को समझिएगा। अब मामला देखते हैं ठोस कचरा के अतिरिक्त जीवन का मौलिक अधिकार का हनन कैसे है। तो हाल ही में आपको सुप्रीम कोर्ट ने क्या किया है, आर्टिकल चौदह प्लस इक्कीस के तहत आपको जो जलवायु परिवर्तन हो रहा है, जलवायु परिवर्तन के प्रभाव से अगर हमारा जीवन प्रभावित हो रहा है, जीवन प्रभावित हो रहा है, उसे मौलिक अधिकार की श्रेणी में रखा है, मौलिक अधिकार की श्रेणी में रखा है। तो कचरा प्रबंध, कचरा जो दुष्परिणाम आएंगे वो भी हमारे मौलिक अधिकार में है, क्योंकि यह जलवायु परिवर्तन के अनायाम भी लेकर आया था। कल मैं कचरा प्रबंधन में आप लोग को बताया था कैसे जलवायु परिवर्तन को यह प्रभावित करता है। तो सभी एक दूसरे से मामले जुड़े हुए हैं, तो आप इसे ज़रूर इस नज़रिए से देखिएगा। अब इसका यूज़ आप कहाँ कहाँ कर सकते हैं। अगर मेंस आंसर राइटिंग कर रहे हैं तो जब आर्टिकल इक्कीस की बात आएगी या न्यायिक सक्रियता की आएगी, न्यायिक सक्रियता की आएगी, मुद्दा जो भी टॉपिक आएगा, प्लस आप क्या कर सकते हैं, शासन प्रशासन, शासन प्रशासन के कार्य गतिविधि का टॉपिक आ रहा होगा, कार्य गतिविधि का, तो सभी जगह इस एग्जाम्पल को आप यूज़ कर सकते हैं। संदर्भ समझ, समझ में आ गई बातें। चलिए नेक्स्ट टॉपिक पर आते हैं। नेक्स्ट टॉपिक क्या है, देखिए एफटीए वाले देशों में पाँच वर्षों में आयात अड़तीस प्रतिशत बढ़ा है। कल भी आपको इस पर डाटा एक आया था, चीन के साथ और अमेरिका के साथ जो आयात बढ़े हैं उसके संदर्भ में। देखिए बीते पाँच वर्षों के दौरान मुक्त व्यापार समझौता जो एफटीए होता है वाले देशों से, जैसे संयुक्त राज्य अमीरात की हम बात करें, दक्षिण कोरिया की बात करें, ऑस्ट्रेलिया से भारत के आयात अड़तीस प्रतिशत बढ़ा है। आर्थिक थिंक टैंक जो कल भी इसने रिपोर्ट दिया था और कल मैंने आप लोग से पूछा था तो कमेंट सेक्शन में किसी बच्चे ने उत्तर नहीं दिया। देखिए तैयारी ऐसे नहीं होती, मैं बार-बार बोलता हूँ, आप सर्च करने के तकनीक को समझें। सभी चीज़ कोई कोचिंग आपको नहीं दे सकता है। मैं बार-बार साफ शब्दों में बोलता हूँ, कोई कोचिंग संस्थान आपको पारंगत नहीं बना सकता है। समझ में आ रही बात? आपको क्या करना होगा, अपने स्मार्ट वर्क में शामिल करनी होगी उन सारे तकनीकों से जिससे आप सौ बच्चों से, हज़ार बच्चों से, लाख बच्चों से आगे रहें। क्लियर समझ में आ रही बात? इसके लिए लगातार आप सर्च कीजिए, सर्च कीजिएगा तो दो तीन चीज़ें और अतिरिक्त सीखने को मिलेगा। इसलिए आपको मैं बोलता हूँ कुछ कमेंट सेक्शन में कमेंट करने के लिए, ठीक है ना। तो इस संस्था के द्वारा और ये ऑथेंटिक इस संस्था के द्वारा ऑथेंटिक डाटा दिया जाता है। तो वित्त वर्ष दो हज़ार तेईस चौबीस के दौरान इन देशों ने कुल आयात कितना हुआ आपको एक सौ संतानवे पॉइंट नाइन टू। एक मात्र एक ऐसी स्टूडेंट थी शिखा जी, वो ने इस डाटा को कल पीडीएफ बना के सेंड किया, बाकी लोगों को हवा हवाई निकल गया बातें।
तो सीखा आपका सिलेक्शन ज़रूर होगा, बशर्ते आप ऐसे ही काम करते रहिए। चलिए बात करिएगा, इस डाटा का फिर आया है तो इस डाटा को क्या करना है, राइट डाउन करके ऐप पर आप भेज सकते हैं या इस व्हाट्सएप के नंबर पर भेज सकते हैं। जैसे डाटा कल आपने इसे इंक्रीज़ किया था, उस डाटा को जैसे इनपुट किया था अपने कॉपी में, वैसे इस डाटा का प्रयोग कीजिएगा आप लोग, और जहाँ जहाँ इसका उपयोग होगा वहाँ आप कर सकते हैं। तो एफटीए के बारे में क्या बात होती है इसके अतिरिक्त हम जानकारी लेते हैं। देखिए एफटीए होता क्या है, एफटीए के संदर्भ समझने के लिए सबसे पहले देखिए, मान लीजिए भारत है या एक्स वाई जेड या एक्स है, ये वाई है या जेड देश है। अब हम भारत और जेड के बीच, दोनों देशों के बीच समझौते करते हैं, कुछ प्रकार के ऐसे आर्थिक समझौते करते हैं जिसके माध्यम से दोनों के आयात और निर्यात अर्थात व्यापार को आसान बनाया जा सके। इसके लिए हम नई शर्त नीति अपनाते शर्त नीति अपनाते जिसमें भारत प्लस जेड देश क्या करते हैं, शुल्क जो होता है, सीमा शुल्क, सीमा शुल्क वो क्या करता है, न्यून रखता है या न के बराबर रखता है, न के बराबर रखता है। अब देखिए ध्यान रखिए, यह किसी भी देश के साथ भारत कर सकता है, एक्स के साथ भी, जेड के साथ भी, या किसी अन्य देश के साथ भी, कोई दो संगठन समूह भी कर सकते हैं। मान लीजिए आसियान का संगठन है, वो भी एक साथ मिलकर दसों देश हैं, उसके साथ भारत के साथ कर सकता है। यूरोपीय यूनियन है, वो भी कर सकता है। इस तरीके से समझिएगा, बेसिक अंतर पर द्विपक्षीय व्यापार को और भी बेहतर बनाने के लिए, आसान बनाने के लिए, सीमा, सीमा मुल्क, सीमा शुल्क मुक्त बनाने के लिए हम फ्री ट्रेड एग्रीमेंट करते हैं, जिससे व्यापार आयात और निर्यात बढ़े। अब यह जो मामला है क्या डब्ल्यूटीओ में विवादित है? तो ध्यान रखिएगा विवाद के अंश कम है। क्यों? क्यों अंश कम है? ध्यान रखिएगा, क्योंकि यह आपसी सहमति पर होता है, आपसी सहमति पर होता है और आपसी सहमति तय किया जाता है कि हम दोनों देश एक दूसरे के साथ इस प्रकार के न्यूनतम शुल्क लेंगे, पर अन्य देशों को हम अपने देश में सीमा शुल्क की असीमित मात्रा नहीं लगाएंगे। सीमा शुल्क की सीमा और शुल्क की जो मान लीजिए कोई, कोई ए बी सी डी देश है, चार देश है, भारत से व्यापार करना चाहते तो ऐसा नहीं इसके साथ हम एक्स वाई जेड के साथ एफ टी ए किए हुए हैं, एफ टी ए किए हुए हैं, और मान लीजिए ये प्रोडक्ट भेज रहा है, कुछ प्रोडक्ट भेज रहा है, हम प्रोडक्ट का लिस्ट बनाए, उसी लिस्ट को हम केवल देंगे। ऐसा नहीं कि इस प्रोडक्ट के लिस्ट से बाहर मान लीजिए एक मोबाइल प्रोडक्ट ऐसा है जो एफटीए की सूची में शामिल नहीं है, तो इसका मतलब यह है कि हम भारत है ना, उस देश को उसके लिए शुल्क, शुल्क माफ़ नहीं करेगा। जो मान लीजिए यहाँ से मोबाइल का प्रोडक्ट आएगा, एक प्रोडक्ट का दाम दस रुपया शुल्क का ले रहा है, तो एफटीए वाला दस से भी लेगा वो दस ही रुपया, एफटीए देश जिससे किए हुए फ्री ट्रेड एग्रीमेंट किए होगा उससे। पर इस लिस्ट में अगर वो मोबाइल शामिल होगा तो वो कम कर सकता है, तो इसके लिए आपसी सहमति होती है। तो यह एक नवीन अवधारणा विकसित हुई है ताकि हम अपने आयात निर्यात को बढ़ावा दे सके, साथ ही साथ जो उपभोक्ता है, जो देश का उपभोक्ता है, उसको न्यूनतम मूल्य पर, न्यूनतम मूल्य पर क्या प्राप्त हो, आपको प्रोडक्ट अर्थात सेवा की आपूर्ति हो सके। क्लियर है? एफटीए का अर्थ साधारण शब्दों में यही होता है। भारत किन किन देशों के साथ एफटीए कर चुका है? तो भारत ऑस्ट्रेलिया, देखिए bpsc में यहाँ से प्रश्न पूछे गए थे, पीटी लेवल पर प्रश्न पूछे गए थे, तो आप लोग तैयार रहिएगा। हाल ही में ऑस्ट्रेलियाई संसद और भारत ऑस्ट्रेलिया आर्थिक सहयोग और व्यापार समझौते भारत ऑस्ट्रेलिया ECTA को मंजूरी दी है। पहला मुक्त समझौता एफटीए है जिसे भारत ने एक दशक से अधिक समय के बाद प्रमुख और विकसित देशों के साथ हस्ताक्षर किया था। तो आपसे यहाँ से भी प्रश्न पूछ सकता है, दोनों मित्र देश एक दूसरे द्विपक्षीय आर्थिक और वाणिज्यिक संबंधों को संपूर्ण क्षेत्र में सहयोग करते हैं, करने का प्रयास करेंगे इस, इस ट्रेड के साथ। अब भारत और यूरोपीय संघ एफटीए जो आठ साल के अंतराल के बाद वर्ष 2021 के में शुरुआत हुई, वस्तुओं और सेवाओं के संदर्भ में एफटीए वार्ता शुरू हुई। अब इसका उद्देश्य, दोनों का उद्देश्य क्या है? एफटीए के समानांतर निवेश और भौगोलिक संकेतक को काम आसान बनाना शुरू करना। एफटीए वार्ता का तीसरा दौर इस साल के अंत में दिल्ली में शुरू होगा। ये सब बातें चल रही थी। अब देखिए नेक्स्ट है भारत और ब्रिटेन, यह भी समझौता होने के कगार पर है, बातें चल रही हैं। पेटेंट विस्तार के संदर्भ में व्यवस्था हासिल करने के लिए, दोनों देशों के व्यापार को बेहतर करने के लिए यूनाइटेड किंगडम के साथ मुक्त व्यापार समझौता का बातचीत अभी दौरे पर चल रही है। इस साल के अंत तक शायद बेहतर हो तो एफटीए भारत ब्रिटेन के साथ कर लेगा। अब देखिए भारत संयुक्त अरब अमीरात क्या करता है, एक कॉम्प्रिहेंसिव इकोनॉमिक पार्टनरशिप एग्रीमेंट करता है, जो एफटीए तो नहीं है पर एफटीए के समतुल्य है। ध्यान रखिएगा, यह क्या करता है, दोनों देशों के बीच 1 मई 2022 से लागू हुआ। अब यह क्या है, सीईपीए दोनों देशों के बीच व्यापार को प्रोत्साहित करता है, इसमें सुधार करने के लिए संस्थागत तंत्र को प्रदान करेगा और हम आयात निर्यात को कैसे बेहतर कर सकते हैं। भारत कनाडा के साथ भी इसी तरह का, इसी प्रकार का कॉम्प्रिहेंसिव इनिशिएटिव प्रमोशन आपको प्रोडक्शन एग्रीमेंट करने को तैयार है। तो यहाँ पर ध्यान रखिएगा, फॉरेन जो है, फॉरेन जो इन्वेस्टमेंट की बात होती है और सी, सी ई पी ए की कॉम्प्रिहेंसिव इन्वेस्टमेंट की बात होती है, एग्रीमेंट की बात होती है, तो उसमें अगस्त 2022 को चौथे दौरे की बात हुई और सितंबर 2023 में एक दो बात हुई थी, उसके बाद भारत और कनाडा के बीच जो रिश्ते खराब हुए हैं ना, उसके बाद वार्ता नहीं हुई है, पर भारत और कनाडा इस और अग्रसर जरूर होंगे, क्योंकि भारत और कनाडा के बीच ध्यान रखिएगा पैंतीसवां सबसे बड़ा साझेदार देश है भारत का यह दो हज़ार वित्त वर्ष 2023 के आंकड़े के अनुसार, ठीक है ना। अभी 24 के आंकड़े नहीं आए हैं, तो आएंगे तो उस समय मैं बताऊंगा फिर से आपको। पैंतीसवां सबसे बड़ा व्यापारिक भागीदार है भारत का ये कनाडा, तो एक अच्छा स्थिति रखता है, तो इसे इसके साथ हम संबंध बना सकते हैं। क्लियर है? चलिए आगे हम बात करेंगे। इस न्यूज़ में हम लोग देखेंगे कि तैरता शहर दक्षिण कोरिया में ग्रीन कंक्रीट बॉक्स से बन रही है मरीन सिटी। देखिए, बढ़ते जल स्तर संकट, समुद्र का बढ़ता जल स्तर संकट जलवायु परिवर्तन के बाद एक नवीन समस्याओं को जन्म दिया है। उसके बाद समुद्री तट जो होता है, समुद्री तट होता है, समुद्री तट हमेशा क्या होता है, प्रभावित होता है किसी भी देश का। और यूएन हैबिटेट की यह पहल है। तो क्या कर रहा है कि यह देखिए, एक आज हम लोग नए एक आप लोग के लिए टॉपिक लेकर आए हैं, जिसमें दैनिक भास्कर के भी जो इम्पोर्टेंट टॉपिक है उसको शामिल किया जाएगा। जैसे पहले हम लोग दैनिक जागरण कर रहे थे राष्ट्रीय संस्करण, उसके बाद जनसत्ता आया, जनसत्ता के बाद दैनिक भास्कर आया, तो धीरे धीरे हम लोग और भी पेपर जो महत्वपूर्ण टॉपिक को कवर करता है तो इसके संदर्भ में हम इसे कवर करेंगे। इसको देखिए, द न्यूज जो न्यूयॉर्क टाइम्स है वहाँ से यह न्यूज़ कवर किया गया है, तो इसे हम लोग देखेंगे, समझने का प्रयास करेंगे। देखिए, जलवायु परिवर्तन जैसे जैसे बढ़ेंगे समस्याएं वैसे वैसे बढ़ेगी लोगों की। मानवीय बसावट को लेकर मैंने आप लोगों को बताया, अगर अभी जलवायु परिवर्तन के लिए हम लोग काम नहीं करें तो भारत विश्व क्या करेगा, 2100 वर्ष के दशक में जाएगा तो समस्या यह होगी उसके सामने कि हम मानवीय बसावट को कैसे बसावट को कैसे सुरक्षित रखें, यह समस्या उत्पन्न होगी। तो इंजीनियर्स, वैज्ञानिक इस पर काम कर रहे हैं। तो देखिए, दक्षिण कोरिया में क्या किया गया है, दक्षिण कोरिया के कोरिया के बुसान शहर में क्या किया गया, दुनिया का पहला तैरता हुआ शहर ओशियनिक्स, याद रखिएगा ओशियानिक्स बन रहा है। इसका नाम याद जरूर रखिएगा आप लोग। इसके बाद क्या होगा, यह सफल जो प्रयास होगा उसके बाद जितने विश्व के समुद्री तट है ना, वहाँ पर यह कॉन्सेप्ट लागू होने लगेंगे धीरे धीरे। इसका निर्माण इस साल के अंत तक शुरू हो जाएगा, ध्यान रखिएगा। इसके तहत तीन कंक्रीट बॉक्स बन रहे हैं जिसमें प्लेटफॉर्म लगे होंगे समुद्री तल। देखिए, यह बॉक्स बनाया जाएगा जिसमें तैरता हुआ, देखिए छोटा छोटा तैरता हुआ आपको देख रहे होंगे शहर, जल पर तैरता हुआ एक बॉक्स बनाया जाएगा। मान लीजिए एक जल है, यहाँ पर खांचा नुमा एक बॉक्स बनाया गया जिस पर आपको बसावट बनाए जाएंगे, बिल्डिंग बनाया जाएगा। और यह इतना विस्तृत होगा जो 250 किलोमीटर प्रति घंटे से तूफान अगर समुद्र में आ रहा है उसको झेल सकता है। जो साइक्लोन जो स्थिति होती है ना, सुपर साइक्लोन का स्थिति होता है, उसको भी यह झेल सकता है, ध्यान रखिएगा।
यह 2028 तक करीब 6.3 हेक्टेयर पर फैला मरीन स्मार्ट सिटी तैयार करेगा, जो 12,000 लोग इस पर रह सकेंगे। बाद में से 1 लाख लोगों तक रहने के लिए अपग्रेड किया जाएगा। समुद्र के बल, बढ़ते जल स्तर दुनिया करीब 90% तटीय शहरों पर खतरा मंडरा रहा है। अर्थात विश्व का जितना तटीय समुद्र है, सम, तट है देशों का, मान लीजिए हम मैप बनाए, मैप के आधार पर हम बात करें तो ध्यान रखिएगा, जब हम मैप की बात करते हैं, छोटी सा मैप बनाने का प्रयास करूंगा, तो आप देख रहे होंगे यहाँ पर सभी सबसे ज़्यादा तटीय है, इधर तटीय क्षेत्र है, तटीय क्षेत्र है, तटीय क्षेत्र है। तो यह जितना तटीय क्षेत्र है, छोटा छोटा तटीय क्षेत्र, उसका 90% ऐसा है जहाँ पर बढ़ते जल प्रभाव का, बढ़ते जल स्तर का क्या है प्रभाव आपको देखने को मिलेगा नेगेटिव। तो इसलिए इस प्रकार के यूएन हैबिटेट सहयोग से बन रहे सिटी का भविष्य के खतरों का एक, शहरों का एक प्रोटोटाइप होगा, जिसमें हेक्सागन जो षष्ठ कोण, हेक्सागन जो षष्ठ कोण होता है ना, षष्ठ कोण होता है हेक्सागन, वो कोण को क्या करेगा, उसके ग्रीन कंक्रीट के आधार पर यह प्लेटफॉर्म तेज करेगा। तो देखिए षष्ठा कोण कॉन्सेप्ट कहाँ से लिया गया है यह भी ध्यान रखना है। तो भारतीय सनातन में इस प्रकार के मंदिरों का निर्माण किया गया है, है ना, दक्षिण भारत के मंदिरों का। तो आप मुझे बताइएगा कमेंट सेक्शन में दक्षिण भारत में षष्ठ कोण निर्मित मंदिर कौन है। तो देखिए ऐसा नहीं कि हमारी जो इंजीनियरिंग्स है वो वर्तमान में जो इंजीनियरिंग्स है हमारे देश पहले में हुआ नहीं करता था, बस हम उसे मानते नहीं, समझते नहीं, अंतर यही है। अब है कि जैव विविधता के लिहाज से सभी मानकों के यहाँ पर व्यवस्थाएं दी जाएंगी। तो आने वाले समय में यूएन हैबिटेट जो कॉन्सेप्ट है जिसमें मरीन सिटी निर्मित किया जाएगा, वो आने वाले समय में जलवायु परिवर्तन के समस्याओं के निदान के तौर पर देखा जा रहा है। तो आर एन डी इस पर रिसर्च एंड डेवलपमेंट हो रहे हैं और भी बढ़ते आयाम आपको इसमें मिलेंगे। तो आने वाले एग्जाम में कहीं भी आपको जैव जैव समस्याओं को लेकर कुछ लिखना हो ना, कि जैव विविधता को लेकर समस्याएं उत्पन्न हो रही है, जलवायु परिवर्तन को लेकर समस्याएं उत्पन्न हो रही है, तो इस प्रकार के इनोवेशन आइडियाज़ को वहां पर पुट कर सकते हैं ताकि उत्तर अपडेट लगे, आंसर राइटिंग आपका अपडेट लगे। ठीक है, चलिए एक और टॉपिक आता है जिसमें हम क्या कर रहा है, भारत चीन क्या कर रहा है, चीन के साथ अमेरिका यूएई तेजी चल रहा है, मार्च चल रहा है, भविष्य के तकनीक को लेकर, सेमीकंडक्टर को लेकर बातें चल रही है। ध्यान रखिएगा, सेमीकंडक्टर क्षेत्र के वर्चस्व में कायम करने के लिए दुनिया भर के बड़े स्तर पर निवेश हो रहे हैं, भारत में भी हुए हैं हाल के दौर में। भारत चीन को मात देने के लिए अमेरिका, यूरोपीय संघ सामूहिक रूप से 6.7 लाख करोड़ रुपया निवेश कर रहे हैं। सोच के देखिए कितनी बड़ी राशि निवेश हो रही है एक दूसरे देशों में, अमेरिका और यूएस समूह में। भारत चौरासी हजार करोड़ का निवेश योजना बना चुका है, जहां पर 3 प्लांट भारत में लगाए जाएंगे। दो बात हो रही है इस पर मैंने आप लोगों को न्यूज़ भी कवर किया था, आपको याद हो, सेमीकंडक्टर पर न्यूज़ कवर किया था, जिसमें प्लांट, दो प्लांट गुजरात के धोरेला में और सानंद में, और एक असम के मोरीगांव में खोले जाएंगे, जहां पर चौरासी हज़ार करोड़ से अधिक का इन्वेस्टमेंट होगा। यह धीरे धीरे और भी बढ़ेगा। अगर उत्पादन में देशों की हिस्सेदारी देखें तो अमेरिका भी 22 में जीरो प्रतिशत था, पर 2032 तक लक्ष्य क्या रखा हुआ है, 28% है। ताइवान 69% सेमीकंडक्टर का क्या करता है, निर्माण कर रहा है, अभी हिस्सेदारी वो रखे हुए उत्पादन में, वो दो हज़ार सैंतालीस तक इसका 2032 तक सैंतालीस प्रतिशत पर आएगा, क्योंकि अन्य पार्टियां उभरेगी। कोरिया इसी तरह है इकतीस प्रतिशत, जापान, यूरोप अभी जीरो जीरो है। तो देखिए यह आंकड़े बदलेंगे धीरे आने वाले समय में। ध्यान रखिएगा, अमेरिका में बाइडेन सरकार ने 3.26 लाख करोड़ का निवेश और 6.26 लाख करोड़ का लोन फंड व्यवस्था दिया गया। अब इसी तरह देखिए भारत कितना है, चौरासी पॉइंट आपको क्या किया, चौरासी हज़ार करोड़ इसमें इन्वेस्ट किया है। निवेश कौन कौन सबसे ज़्यादा किया, सबसे ज़्यादा चीन निवेश किया है, ग्यारह पॉइंट एक सिक्स लाख करोड़ का निवेश किया है। तो यह क्या करना, आंकड़े आपको आंकड़े क्या करना, लिख के रखना है कहीं भी, जहां सेमीकंडक्टर की बात होगी उसमें निवेश की बात होगी। और सेमीकंडक्टर के प्रयोग क्या-क्या होते हैं, जब यह, यह न्यूज़ कवर किया था तो आपको मैंने वहाँ सेमीकंडक्टर के बारे में सभी चीज़ें बता रखा है। आपको उसके पीटी फैक्ट भी बताया, मेंस फैक्ट भी, एस्पेक्ट भी बताया, इसका फ्यूचर भी बताया कि किस प्रकार से प्रश्न वहाँ से पूछे जा सकते हैं। तो आपको क्या करना, उस न्यूज़ को जाके देख लेना है, कवर करना है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। अब देखिए एक न्यूज़ है कि इंडोनेशिया में एक ज्वालामुखी विस्फोट हो गया, सक्रिय हो गया है, जो इंडोनेशिया, पूर्वी इंडोनेशिया के उत्तरी जो प्रांत है, जो मालुकू, वहाँ पर हल, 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 हलमाहेरा द्वीप पर क्या हुआ, ईबू ज्वालामुखी विस्फोट हो गया। तो यह विस्फोट जब होता है तो ध्यान रखिएगा सक्रिय ज्वालामुखी के क्षेत्र में है, तो लगभग 15% ज्वालामुखी रचनात्मक प्लेट के किनारे जहां पर नए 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 रचनात्मक प्लेट निर्मित होते हैं, ध्यान रखिएगा 80% विनाशकारी प्लेट में आपको निर्मित होते हैं ज्वालामुखी। विश्व का विस्थापन हम देखें तो यहाँ पर परिप्रशांत महासागर, परिप्रशांत महामेखला सागरीय मेखला का नाम आता है, तो जिसमें विश्व की ज्वालामुखी का लगभग दो बटे तीन भाग प्रशांत जो है प्रशांत महासागर के दोनों तटों के भागों में द्वीप के चारों समूह के तौर पर देखने को मिलता है। अगर हम बात करें इसके मैप के जरिए तो ध्यान रखिएगा यही बात हो रही है। देखिए यह द्वीप है ना, परिप्रशांत मेखला, रिंग ऑफ फायर के नाम से जाना जाता है, यह आपको याद हो, रिंग ऑफ फायर के नाम से जाना जाता है। यह पेटी अटलांटिका के माउंट एरेबस से शुरू होता है, ध्यान रखिएगा। उसके बाद दक्षिण अमेरिका के इंडीज पर्वत से, दक्षिण अमेरिका के इंडीज पर्वत से होते हुए ध्यान रखना है कि उत्तरी अमेरिका, रॉकी पर्वत के अनुसरण करते हुए अलास्का, पूर्वी रूस, जापान, फिलीपींस। अब देख रहे हैं यह इधर से स्टार्ट होता है, यहाँ से अगर हम माने इधर से स्टार्ट होकर यहाँ का ऑस्ट्रेलिया के तट तक, न्यूजीलैंड के तट तक, रूस, फिलीपींस आदि द्वीपों को होते हुए मध्य महाद्वीपीय पेटी में मिल जाता है। तो यह बहुत ही महत्वपूर्ण होता है। यहाँ बहुत सी घटनाएं, ज्वालामुखी विस्फोट होता है, भूकंप ज़्यादा आता है, सुनामी इस क्षेत्र में ज़्यादा आएगा, जहाँ जहाँ समुद्र पर ज्वालामुखी विस्फोट होगा वहाँ वहाँ आपको आता है, आपको सुनामी भी। तो ये सब चीज़ें आपको ध्यान रखनी है। अब देखिए कुछ प्लेट का नाम है, यहाँ से प्लेट से प्रश्न पूछते हैं। एक अवसाद आपको एक बृहद प्लेट होता है, एक छोटा प्लेट होता है, बार बार प्रश्न यहाँ से पूछा जाता है, तो आप इस प्लेट का नाम जरूर याद रखिएगा, ठीक है। चलिए आगे हम बात करेंगे। अब बहुत ही इंपॉर्टेंट है मेंस फैक्ट के तौर पर जब हम बात करते हैं एक सफल अर्थव्यवस्था का, तो उसके लिए स्वस्थ माहौल होना देश में इम्पॉर्टेंट है। राष्ट्रीय एकता के अखंडता के आधार पर, लोकतंत्र के स्वरूप के आधार पर, या हम बात करें कानून प्रशासन के आधार पर, तभी एक अर्थव्यवस्था बेहतर होता है, सफल होता है। तो ध्यान रखेंगे। चलिए कुछ बातें रखी गई है लेखक के द्वारा, उसे समझने का प्रयास करें। यह लेख कहाँ आया है? दैनिक भास्कर के पेज नंबर दस में। तो प्रयास करेंगे कुछ ही समय में इन सब चीज़ों को कवर करने का। तो अर्थव्यवस्था एक बहुत सारी मुख्य धाराएं के पुस्तक है, इस तरह लिखी गई है कि मानो हम एक राष्ट्र के तौर पर क्या कर रहे हैं, हमें एक राष्ट्र की प्रगति के लिए सिर्फ यह चाहिए कि लोग परिश्रम करें ताकि अधिक पैसा कमा सके, व्यवसाय चला सके, मुनाफा कमा सके और पैसे खर्च करने, भोजन, कपड़े, कारें, गहने खरीद सके, और यही अधिकतम उपयोगिता का उपयोगिता को सिद्ध करता है। उपयोगितावादी सिद्धांत यही बात बोलते हैं, पर सच इससे काफ़ी दूर है। आपको वर्तमान बदलते स्वरूप में सच इससे काफ़ी दूर है। कैसे? यह कब कॉन्सेप्ट सही था? जब एक कोई देश, कोई देश मान लीजिए एक्स वाई जेड देश, कोई देश में हम भारत भी ले सकते हैं, उसकी सीमा क्या होती थी? सीमा अप्रभावित होती थी, अप्रभावित होती थी, प्रभावित होती थी। तो ध्यान रखिएगा, जब एलपीजी का दौर आया तो जब सीमाएं खुली, हम विश्व के साथ जुड़ने के प्रयास किए, तो एक्स का प्रभाव हमारे देश पर पड़ेगा, जे एक्स वाई का प्रभाव हमारे देश पर पड़ेगा, जेड का प्रभाव हमारे देश पर पड़ेगा, हमारा प्रभाव इन तीनों देशों पर पड़ेगा। इसी तरीके से जब यह अप्रभावित होता है ना, अप्रभावित होता है, तो यह समस्याएं कम होता है और दोनों देश एक दूसरे के साथ बेहतर संबंध स्थापित करते हैं। जिसका एग्जाम्पल आप सीधा सा पाकिस्तान से लगा सकते हैं। पाकिस्तान जब तक सही था, भारत के साथ दोनों के व्यापार बेहतर होते थे, उसके खाद्य मूल्य कम हुआ करते थे, जैसे भारत व्यापार, भारत और पाकिस्तान के व्यापार बंद हुए, खाद्य मूल्यों की वृद्धि हुई। अभी वहाँ पर दो सौ रुपये के जी आटा चल रहा है, तो सोच के देख सकते हैं एक आम आदमी के लिए कितना बेहतर स्थिति हो सकता है। तो यही अर्थव्यवस्था का एक पैमाना है कि जैसे ही हमने एलपीजी का दौर अपनाया तो बातें हैं ना, सारे आंकड़े हम बताते हुए आगे बढ़ सकते हैं, इसको समझ सकते हैं। देखिए, मूल्यों को सामाजिक नियमों का पालन करना होता है, कुछ नैतिक आधार होता है, बुनियादी मूल्य छीन हो जाते हैं तो कुछ समय के लिए अच्छा कर सकते हैं, लेकिन अर्थव्यवस्था लड़खड़ाना शुरू हो जाता है। जैसे फ्रांसीसी फुकुयामा द्वारा ऐतिहासिक विश्लेषण को लेकर अनुसंधान कहते हैं अशास्त्रियों के द्वारा किए गए, जिसमें परीक्षण परीक्षण किया गया कि समाज जहां लोगों के बीच सद्भाव होती हुए बेहतर करते हैं। यह किसका है? फ्रांसीसी फुकुयामा की एक ऐतिहासिक विश्लेषण किए गए उनके लेख पर, जहां पर जिस देश में बेहतर सामाजिक व्यवस्था ताना बाना बेहतर होता है, कम दबाव मुक्त होता है, कम लड़ाई झगड़े होते हैं, आपसी विवाद कम होता है, जात धर्म या अन्य किसी कारक से, तो वो समाज बेहतर होता है। तो याद रखना, समाज जहां लोगों के बीच सद्भावना होगी वो समाज अधिक विकसित करेगा। अब आगे हम बात करेंगे इसी के साथ, लेकिन भारत में हम आर्थिक प्रगति इन आधारों का क्षरण देखते रहे। आज का समाज अत्यधिक ध्रुवीकृत हो चुका है, धार्मिक अल्पसंख्यकों के बहुत निंदा की जा रही है, दुर्भाग्यपूर्ण है क्योंकि निवेश में जैसे संकेतकों पर प्रभाव डालता है, यह सब मान देखने को मिलता है। अगर भारत समाजवादी दृष्टि एक वैश्विक उदाहरण प्रस्तुत करता है, रविन्द्रनाथ टैगोर से लेकर नेहरू गांधी तक के प्रमुख भारतीय विचारकों ने अपना जो है अपनी लेखनों से, भाषणों से क्या किए, यही बात करते थे। दयालुता की बात, धर्मनिरपेक्षता की बात, स्वामी स्वामी समय समावेशीकरण की बात करते थे, मूल्य मानवता की बात करते थे। इससे क्या तो बात तो होता था, पर भारत सरकार के मुख्य आर्थिक सलाहकार के रूप में कार्य जब इनके द्वारा कौशिक बसु के द्वारा किया गया तो कराधान और वित्तीय संकेत को जैसे मामलों में आर्थिक नीतियों कुछ खामियां थी। ऐसी समस्या सभी देशों में। तो आप जो कौशिक बसु हैं, ध्यान रखिए, आर मुख्य आर्थिक सलाहकार के रूप में भी कार्य कर चुके हैं, तो इनके विचार जब आपके लिखे जाएंगे वो बेहतर ऑथेंटिक होंगे। तो इनके द्वारा जो बातें की जा रही है ना, हमारा एकमात्र उद्देश्य विकास को बढ़ावा देना था, इसलिए हमने आश्चर्यजनक नहीं, भारत को उसी धर्मनिरपेक्षता, स्वतंत्र प्रेस, बोलने की आज़ादी, वैश्विक सम्मान को प्राप्त हुआ। अब है मनमोहन सिंह के कार्यकाल में जब जैसी राजनीतिक हस्तियां के साथ बातचीत करने का मौका मिला, उनकी बुनियादी शिष्टता और सौजन्यता नीतियों की चर्चा करना आसान बना दिया। यहाँ तक कि कुछ मुद्दों में असहमत स्थिति हुई, विभिन्न दृष्टिकोण सुनना पड़ा, ये सब बातें इनके द्वारा की गई।
अफसोस कि इन खूबियों के अलग होकर हाल ही खबर मिली कि रिपोर्टर्स विथ विदाउट बॉर्डर्स के द्वारा जो विभिन्न देशों में प्रेस स्वतंत्रता के लिए विस्तृत डेटा इकट्ठा करता है, ने भारत प्रेस स्वतंत्रता स्कोर में 2022 में छत्तीस पॉइंट सिक्स टू प्रतिशत टू से घटाकर 2023 में इकतीस दशमलव टू एट कर दिया। अब यहाँ पर बात हो रही है कि साथ ही पूंजीवादी पक्षपात जो क्रोनोलॉजी की वृद्धि हुई है, ये सब आंकड़े हैं। छोटे व्यापारिक प्रतिष्ठान टिक नहीं पा रहे, रोजगार निर्माण के अवसर देखने को मिल रहे हैं। तो यहाँ पर जहाँ देशों में धार्मिक कट्टरता को बढ़ावा देकर खुद हानि पहुँचाने की बात हो रही है। स्वतंत्रता के समय पाकिस्तान प्रति व्यक्ति आय भारत से अधिक थी, लेकिन पक्षपात और कट्टरतापूर्ण की स्थिति में न्यूछीन हो गई। वर्ल्ड बैंक की डेटा 2007 बोलता है कि भारत में ने प्रति व्यक्ति आय के मामले में पाकिस्तान को पछाड़ दिया। ये सब आंकड़े आए। 2018 के बाद बांग्लादेश प्रति आय आय भारत के प्रति आय से पार कर गया। तो ये सब आंकड़े आए हैं। मैंने कुछ दिन पहले ही आप लोग को प्रति व्यक्ति आय में विकसित भारत के योगदान की बात की थी। पुराने स्टूडेंट हो तो कमेंट कीजिएगा। ये सब बातें उभर कर सामने आई। देखिए, कुल मिलाकर बात यह हो रही है कि अर्थव्यवस्था को मजबूत करना है तो हमें क्या करना होगा, धर्म आधारित आधारित व्यवस्था को समाप्त करना होगा, दूसरा या कम करना होगा, सिंपल सा साधारण अंत में, ताकि सद्भावना बनी रहे। हमें नीतिगत स्तर पर, नीतिगत स्तर पर स्तर पर शासन प्रशासन को, शासन और प्रशासन प्लस प्रशासन को भविष्यगत बनाना होगा, भविष्यगत बनाना होगा। अर्थात हमें नीतियाँ उस प्रकार से लानी होगी जहाँ पर हम सद्भाव के कॉन्सेप्ट के साथ हो, धर्मनिरपेक्षता, धर्मनिरपेक्षता, दयालुता, समावेशीकरण हम कर सकते हैं। ये सब कॉन्सेप्ट को अपनाने की आवश्यकता है। लेखक यही बोलता। आंकड़े देखिए, आंकड़ों को ध्यान में रखना है। आंकड़े क्या बोलते हैं, आंकड़े जरूर 2000 क्या है, 2020 जो ये आंकड़ा आया था 2023 में कि प्रेस स्वतंत्रता के आधार पर हम क्या कर रहे हैं, हमारी स्थिति ग-, ग-, नीचे जा रही है। तो ध्यान रखना है, प्रेस स्वतंत्रता का अर्थ इसका बिल्कुल यह नहीं लगाना है कि देश विकास नहीं कर रहा है। देश विकास करने के अन्य भी आयाम है। यह एक मात्र मानक हो सकता है, एक कारक हो सकता है, मानक प्लस एक कारक हो सकता है इसके विकास के लिए, पर यह एकमात्र कारक नहीं, एकमात्र कारक कोई भी नहीं है। इसके लिए सभी का साझा सहयोग है। एक हम मानव क्या कर सकते हैं, मानव संसाधन विकास की बात सकते हैं, महिला सशक्तिकरण की बात सकते हैं, इकोनॉमी को बूस्ट करने, कानून शासन की बात कर सकते हैं, सेवा की आपूर्ति की बात कर सकते हैं, तभी जाकर देश एक इकोनॉमिकल तौर पर हम विकसित माहौल को बना सकते हैं। क्लियर हो गया? चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए यह न्यूज़ आपको कहाँ कहाँ काम देगा, मेंस और एसए में।
इस यूपीएससी के जीएस पेपर टू एंड थ्री में ध्यान रखिएगा, जहाँ पर महिला नीतियों की बात होती है, समावेशी विकास की बात होती है, महिला संबंधी मुद्दे की बात होती है और पेपर में वृद्धि और प्लस समृद्धि की बात होती है। पेपर थ्री में छूट गया, यहाँ पर वृद्धि और समृद्धि की बात होती है, उस कॉन्सेप्ट से आप इसे देखिए। जैसे ही महिला उद्यमी बढ़ते हैं तो क्या होती है, इकोनॉमी भी बढ़ गई, लोगों के पास हाथों में प्रति व्यक्ति आय बढ़ेगा। ये सब लेको पेपर टू एंड थ्री में ये सब चीज़ें ध्यान रखनी है। क्लियर है? इसे हम देखेंगे, समझने का प्रयास करेंगे। तो इस टॉपिक में जब हम देखते हैं कि महिला उद्यमियों की बढ़ती जगह पर जब हम बात कर रहे हैं कि कुछ विगत वर्षों में स्टार्टअप में महिलाओं की भागीदारी बढ़ी, सहभागिता बढ़ी है, कि ध्यान केंद्रित किया गया है। फिलहाल देश में आठ हज़ार से अधिक स्टार्टअप उपक्रम हैं जिनका संस्थापक महिलाएं हैं। तो महिला सशक्तिकरण के लिए को लेकर कैसे बेहतर प्रबंधन किए जा रहे हैं, इसको ध्यान में रखने की आवश्यकता है। जब हम उद्योग की बात करें, व्यापार की बात करें, वाणिज्यिक जैसे आर्थिक गतिविधियों की बात करें, उनकी सहभागिता के स्तर पर महिला भागीदारी की बात करें तो भारत में आधी आबादी जो बोली जाती है उसकी सहभागिता की आवश्यकता हो जाती है। उसमें प्रमुख महिला उद्यमिता का अभाव देखने को मिल रहा है। जैसे भारत के राष्ट्रीय नमूना नमूना सर्वेक्षण कार्यालय के आंकड़े बोल रहे हैं कि सभी उद्यमियों में, देश के सभी उद्यमियों में महिला उद्यमियों की हिस्सेदारी केवल कितना है, चौदह फीसदी है, अच्छा चौदह प्रतिशत है। बेन एंड कंपनी का एक रिपोर्ट कहता है भारत में लगभग बीस फीसदी उद्यमी उद्यमी है, उसमें स्वामित्व महिलाओं में। तो बेन एंड कितना कहता है, बीस प्रतिशत। तो ये आंकड़े आप उपयोग कीजिएगा कहाँ पर, मेंस के आंसर राइटिंग में। और देखिएगा महिला सशक्तिकरण के बारे में बात करते हैं, महिला उद्यमिता की बात करते हैं और रिपोर्ट के आंकड़े नहीं प्रस्तुत कर रहे हैं तो वो अधूरा आंसर होता है, बेहतर प्रस्तुतिकरण नहीं होता। इसलिए केवल बातें नहीं लिखनी है, उसमें आंकड़ों को प्रस्तुत करना, जिसमें हम राष्ट्रीय समूना नमूने की बात कर सकते हैं, बेन एंड कंपनी की बात करते हैं, बेन एंड कंपनी की रिपोर्ट की बात कर सकते हैं। और उसके अतिरिक्त हम बात करते हैं कि तेज़ी से आगे बढ़े कई महिलाएं अपने उत्कृष्ट उद्यमिता के लिए कौशल के साथ साथ बढ़ रही, जैसे ई कॉमर्स, विज्ञान, विज्ञापन, मीडिया, मनोरंजन आदि कुछ क्षेत्र जहां भारतीय महिला उद्यमी तेज़ी से सफलता हासिल कर रही है। अगर 2017 की स्थिति की बात करें, उससे पहले कुछ चीज़ें ध्यान में रखनी है कि भारत को, भारत में महिलाओं को आर-, सामाजिक आर्थिक रूप से सशक्तिकरण के लिए संवैधानिक प्रावधान कौन कौन से हैं। जैसे अनुच्छेद चौदह की बात होती है, अनुच्छेद पाँच पंद्रह तीन की बात होती है, जहाँ पर राज्य में महिलाओं और बच्चों के लिए विशेष उपबंध की अनुमति देता है। चौदह में हम संरक्षण, समान संरक्षण की गारंटी देते हैं, किसी प्रकार का विभेद नहीं होगा। अगर सोलह की बात करें, आर्टिकल उन्नीस, उन्नीस डी की बात करें, आर्टिकल बयालीस की बात करें, तो इसमें लोक नियोजन में क्या विशेष समान अवसर दिए जाएंगे, पुरुष और महिलाओं के समान कार्य के लिए समान वेतन की बात करता है। वहीं राज्य कार्य के उचित और मानवीय दशाएं सुनिश्चित करने के लिए मातृत्व लाभ प्रदान करने के उपबंध की व्यवस्था करता है। अर्थात हम कानूनन तौर पर संवैधानिक स्तर पर भी महिलाओं को समान भागीदारी की बात करते हैं, उनके सशक्तिकरण की बात करते हैं। इसी तरीके से समझने का प्रयास कीजिएगा।
जब इसकी बात होती है तो वर्ष 2017 में महिला नेतृत्व में स्टार्टअप जो 10 फीसदी थे, जो 2022 में बढ़कर 18 फीसदी हो गए। तो आंकड़े यह बोल रहे हैं कि 2017 से लेकर 2017 से लेकर 2022 तक हमने कितना प्रतिशत का वृद्धि किया, 10 से लेकर 17 प्रतिशत तक के हम लोग, अर्थात 7 प्रतिशत की वृद्धि हमने दर्ज की है। अब संतोषजनक नहीं है, फिर भी व्यापक बदलाव तो देख रहे दिखे जा रहे हैं ना। तो इसके लिए ध्यान रख, वर्तमान में देश में ऐसे 8000 से अधिक स्टार्टअप उपक्रम है जिनकी संस्थापक महिलाएं हैं। तो यह संख्या वृद्धि हो रही है। स्टार्टअप का अर्थ है कि वो अपनी मालिकाना हक दे रही होगी। अब मालिकाना हक देने का अर्थ क्या होता है, इसे समझने का प्रयास कीजिएगा। जब हम मालिकाना हक की बात करते हैं ना, तो जब कोई मालिक होता है तो वो किस प्रकार से समाज के लिए, परिवार के लिए कार्य करता है। वो निर्णय लेने के लिए स्वतंत्र होगा, निर्णय लेने के साथ साथ निवेश करने के लिए स्वतंत्र होगा, अर्थात संसाधनों का वितरण करने के लिए भी स्वतंत्र होगा, संसाधनों का वितरण करने के लिए भी स्वतंत्र होगा। तो इस स्तर पर वो क्या करता है, महिला जब सशक्त होती है तो समाज सशक्त होता है। इस तरीके के कॉन्सेप्ट आपको देखने को मिलेंगे। जब हम वर्तमान में देश में इतनी बात करते हैं तो इन स्टार्टअप की कुल राशि लगभग तेईस अरब डॉलर यानी करीब एक पॉइंट लाख one point nine zero lakh crore है। तो आंकड़े यह कितना बेहतर है सोच के देखिए। इसलिए मैं बा, बार बार आप लोग को बोलता हूँ, पेपर को एनालिसिस कीजिए, पेपर को पढ़िए, उसमें पीटी के फैक्ट मिलेंगे, मेंस के फैक्ट मिलेंगे, ऐसे के फैक्ट मिलेंगे। इससे बेहतर आपका संपूर्ण तैयारी नहीं हो सकता, इसे समझिएगा। अब देखिए कितना लाख करोड़ का महिला सशक्त। अब आप लोग क्या कहते हैं, आंसर आईटी में क्या लिखते हैं, लिखिएगा पितृसत्तात्मक, पितृसत्तात्मक सोच है। अरे यह सोच कब का समाप्त हो चुका है, अब इसका एक पक्षीय रूप आप नहीं बता सकते। अब महिला सशक्तिकरण में जितना पितृ सत्ता जितना सहयोग कर रहा है उतना कोई सहयोग नहीं कर रहा। हम समझ नहीं सकते सरकार के स्तर पर जो योजनाएं लाई जा रही है उसको धरातलीय स्तर पर लागू करने के लिए कौन कौन से लोग काम कर रहे हैं, इसे समझिएगा। जब पुरुष है, महिला और पुरुष दोनों काम करते हैं, पर पुरुषों की संख्या अधिक है तो इसका मतलब है पुरुष सहयोग कर रहे हैं, तो पितृसत्तात्मक कैसे हुआ। साथ ही साथ आप घर की बात करें, अपने घर आवास की जितना बढ़ाने के लिए आपके पिता कार्य कर रहे हैं, भाई कार्य कर रहे हैं, उतना कोई महिला कर रही, इसे समझने का प्रयास करें। जहाँ महिला कर रही तो महिला तो करेगी ही ना, क्योंकि उसका दायित्व है, दायित्व है। तो इसे समझने का प्रयास कीजिए। जहाँ पर एक लाख करोड़ रुपये का निवेश की बात होती, इन आंकड़ों, पॉजिटिव आंकड़ों को डालिएगा महिला सशक्तिकरण में। अगर समस्याओं के निदान की बात हुई, इसको नहीं लिखना, बल्कि इस कॉन्सेप्ट को लिखना है कि वर्तमान में तेईस अरब डॉलर का मालिकाना हक है महिलाओं के पास, उसे और भी बढ़ाने की आवश्यकता है। अब बेन एंड कंपनी क्या कहता है कि गूगल की वर्ष 2019 की रिपोर्ट के अनुसार 2030 तक महिला उद्यमियों की हिस्सेदारी करीब एक तिहाई तक पहुँच जाएगी, अर्थात तैंतीस प्रतिशत तक पहुंच जाएगी। तो इस आंकड़े को प्रस्तुत करना है कि महिला भागीदारी अगले दो हज़ार तेईस, दो हज़ार तीस तक कितनी हो जाएगी, तेरह से बढ़कर, पहले वो क्या कहता है चौदह प्रतिशत की बात करता है, कितना आपको चौदह प्रतिशत की बात होती है, बीस प्रतिशत की बात हो रही है, अब ये तैंतीस प्रतिशत की बात कब होगी, दो हज़ार तीस तक। तो ध्यान रखिएगा, एक दशक पहले आर्थिक आधारित जो आर्थिक जनगणना था, पता चलता उसे भारत में कुल उद्योग में महज चौदह फीसदी नेतृत्व महिलाओं की थी, हिस्सेदारी बीस प्रतिशत बढ़ गई। राष्ट्रीय संचालित जो महिलाओं द्वारा संचालित उपक्रम है वो पैंसठ प्रतिशत ग्रामीण क्षेत्रों में थी। दक्षिण के राज्यों में महिलाओं की हिस्सेदारी उत्तर के राज्यों की तुलना में अधिक है। देखिए कितना बेहतर एग्जाम्पल आप लोगों को दिया गया है, जिसका डाटा प्रयोग आप कर सकते हैं आंसर राइटिंग में। अब आर्थिक जनगणना जो हुआ था उसमें अस्सी फीसदी महिला स्वयं के उद्यम विद्यम उद्यम स्वयं वित्त प्रबंधन पोषित करते थे। ये सब आंकड़े दिए गए। मिशन शक्ति की बात होती है जो है इक्कीस बाईस में महिला एवं विकास मंत्रालय द्वारा शुरू किया गया ऐसी एकीकृत महिला सशक्ति कार्यक्रम जिसके माध्यम से महिला उद्यमियों को विभिन्न रूपों सहायता दिया जाता है। सम सूक्ष्म लघु और मध्यम जो उद्यम है एमएसएमई के संदर्भ में, तो इसके समर्थ योजना लाया गया, महिलाओं को स्वरोजगार अवसर दिए गए, उपलब्ध कराए गए, आत्मनिर्भर बनाया गया। ये सब चीज़ें आपको देखने को मिलती है, जिससे क्या होता है, एक महिला तो सशक्त होती ही होती है, समाज सशक्त होता है, राज्य सशक्त होता है, देश सशक्त होता है। हम अन्नपूर्णा योजना की बात कर सकते हैं। खाद्य एवं खान जो खाद्य और खान पान की व्यवस्था महिलाओं उद्यमों के पचास हज़ार रुपये के ऋण देता है। उद्योगिनी योजना की बात कर सकते हैं। तो देखिए कितनी योजना है, ये सब योजना का शायद ही आप नाम जानते हो। तो इसलिए पेपर को डेली एनालिसिस कीजिए। किसी के बैसाखी पर चलने के अच्छा है अपना मंजिल खुद बनाइए, ठीक है ना, अपने रास्ते खुद बनाइए। किसी का वेट मत कीजिए कि amar sir आएंगे तो एनालिसिस कराएंगे, तब आप उसे देखिएगा, तब सुनिएगा। हाँ, एक सहयोग हो सकता है मैं अंश मात्र, या कोई बड़ी कोचिंग संस्थान आपको आकर सहयोग कर सकते हैं, पर जब तक आप इन आंकड़ों को प्रस्तुत करने की तकनीक नहीं सीखिएगा, आपका सिलेक्शन कहीं ना कहीं बचा रहेगा, शेष रहेगा। यही सब गलतियां तो हमने, हम लोगों ने अपने दौर पर किया, जो हम लोगों को इतना बेहतर मेंटरशिप प्राप्त ही नहीं हुआ था। पर ध्यान रखिएगा, इन सब चीज़ों से जब तक हडल को पार नहीं कीजिएगा तब तक आप समस्याओं से दूर नहीं हो पाइएगा। तो इसी को संदर्भ को समझिएगा। देखिए यहाँ बात की गई है महिला उद्यमिता को बढ़ावा देने की यह योजना मुख्य रूप से देश में ग्रामीण और पिछड़े इलाकों में अशिक्षित महिलाओं के लिए सहायता करता है। तो उद्योगिनी योजना के तहत वित्तीय समावेशन किया जा रहा है। इन सभी चीज़ों को लेके इन सभी योजनाओं के आर्थिक इन सभी योजनाओं के आर्थिक गतिविधियों का संचालन हो रहा है। भूमिका महिलाओं की बढ़ रही है, अभी अभी व्यक्तित्व हो रहा है। सामाजिक चुनौतियां सामना करना पड़ता है। सबसे पहली चुनौती देश में प्रचलित सामाजिक मापदंड और रूढ़ियां हैं जो धीरे धीरे बदलाव आ रहे हैं। अब ऐसा नहीं कि पहली पूरी रूढ़िवादियाँ समाप्त हो जाएगी, धीरे धीरे वो समाप्त की स्थिति स्थिति पर आएगी। जो एम यूरोप जो यूरोपियन कंट्री है क्या पहले उसमें संकुचित मानसिकता नहीं था? जो अमेरिका आज बात करता है विकसित होने का, क्या वहाँ पर ब्लैक का कॉन्सेप्ट अभी तक लागू नहीं है? बिल्कुल लागू है, वो चलते रहेगा। देखिए चलते रहे, क्योंकि प्रत्येक व्यक्ति की मानसिक स्थिति अलग-अलग होती है, तो धारणाएं समाप्त नहीं होगी, उस धारणाओं में विकास ज़रूर आ सकेगा, संभावनाएँ जन्म लेंगी। वो पहले हंड्रेड परसेंट हुआ करता था तो कभी नाइन्टी परसेंट हुआ, कभी सिक्सटी परसेंट हुआ, घटते घटते दस परसेंट, पाँच परसेंट, एक परसेंट पर आ गया। ये सब अंश मात्र का सहयोग जरूर होगा। ध्यान रखिएगा, तो देश की प्रचलित रूढ़ियाँ जो है ना बनी रहेगी, क्योंकि प्रत्येक व्यक्ति की अपनी अपनी वैचारिक सोच है, समझ है, इसलिए आपको उसके सीमित धारणा को समझने की आवश्यकता होगी कि महिलाओं को भूमिका घरेलू कर्तव्यों को सीमित होनी चाहिए। इस कारण से महिलाएं स्वयं में अपनी भूमिका परिवार सीमित रह जाती है। यह धीरे धीरे बदलाव आ रहे हैं। आज यूट्यूब पर अपने महिला, बहुत सी महिलाएं अपने प्रोडक्ट्स का प्रोडक्ट को बेच रही है, सेवा की आपूर्ति कर रही है, कोई ब्लॉगिंग कर रही है, कोई फ्लुएंसर बनी हुई है, इन्फ्लुएंसर। तो इस तरीके से देख सकते हैं बदलाव आ रहे हैं धीरे धीरे। अगर पूंजी की व्यवस्था की बात करें, ऋण प्राप्त करने में बाधाओं का सामना करना पड़ रहा है, फिर भी सरकार इसके लिए कार्य कर रही है, ध्यान रखिएगा। अधिक ईमानदार ऋणी होती है, जबकि व्यवहार में देखा जाए महिलाएं अधिक ईमानदार ऋणी होती है। महिलाएं उद्यमियों में अक्सर अपने उपकरण के लेकर सहायक परिस्थिति तंत्र में कमी होती है। ये सब चीज़ें आ रही है। महिलाओं को बढ़ावा देने के पारिवारिक जिम्मेदारी के साथ संतुलन बैठाने की आवश्यकता है, पर इसके साथ महिला एक एग्जाम्पल भी मिलते हैं, कुछ पुरुष महिलाओं का बढ़ावा कर रहे हैं, उनको बढ़ाने की बात करते हैं। तो एक यूपी की घटना घट यूपी का जो घटना घटा था एसडीएम का, वैसे बहुत से ऐसी घटनाएँ घटी जिससे पुरुषों के मानसिकता को बदलाव किया। तो ध्यान रखिएगा, दोनों पाला जब तक दोनों जो तराजू का दोनों जो पाला है, ध्यान रखिएगा, दोनों पाला आपको संतुलन में बना कर रखना होगा। यही पारिवारिक जिम्मेदारी की संतुलन की स्थिति को बनाए रखता है। अगर महिलाओं को अवसर दिया जा रहा है तो वो ईमानदार है परिवार के प्रति, कार्य के प्रति और स्वयं के प्रति, ताकि जो आपको प्रमोट कर रहा है उसको किसी प्रकार का कष्ट ना हो। तो ये भी चीज़ें देखनी होगी। पर जैसे ही महिलाओं किसी कुछ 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 महिलाओं को अगर तरक्की मिलती है तो वो अपने पुराने साथियों को छोड़कर किसी और के साथ चल जाते हैं और कोर्ट कचहरी अलग करते हैं। तो सम, जैसे समाज में आपका नामीकरण जो जिस तरीके से होता है, जैसे एसडीएम का हुआ था, मैं नाम नहीं लूँगा, बस इशारा आप समझ जाइएगा। इसी तरीके परिवेश आपको देखने को मिलते हैं। तो इस समझ को समझने का प्रयास कीजिएगा कि जो नेटवर्क है, संसाधन है, अनुभव है, कमी का अवसर महिलाओं उद्यमियों को अक्सर बाजार को पहुँच को सीमित कर देती है। ये सब सुधार करने की आवश्यकता है। कुल मिलाकर बात करें तो निसंदेह महिला उद्यमिता न केवल किसी देश की आर्थिक विकास के लिए जरूरी है, बल्कि अत्यधिक व्यापक लैंगिक असमानता के कारण मौजूदा बंधनों को तोड़ने के लिए एक शक्तिशाली उपक्रम के तौर पर भी काम करेंगे।
इसके साथ सरकार, समाज और स्थानीय समुदाय उद्यमशील प्रशिक्षित महिलाओं के प्रतिभागियों को क्या करें, पहचान करके उनको अवसर, शिक्षण, प्रशिक्षण, उद्योग व्यवसाय को शुरुआत करने के लिए इसका सहयोग कर सके। तो ये सब चीज़ें आपको बदलाव करने की ज़रूरत होगी। अगर हम बात करें सरकार क्या कर रही है इसके लिए, तो भारत सरकार के द्वारा शुरू की गई बहुत सी सरकारी पहल, जैसे प्रधानमंत्री आवास योजना जो महिलाओं के नाम पर होना सुनिश्चित करता है, तो महिला स्वामित्व मिलता है। प्रधानमंत्री मुद्रा योजना, जहाँ महिला उद्यमियों को स्वयं सहायता समूहों के लिए वहनीय और सस्ते ऋण उपलब्ध कराए जाते हैं। बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना, इससे महिला सशक्तिकरण के अवसर मिले, महिला बड़ा आए सामने आए। या बिहार का हम बात करें, महिला साइकिल योजना, ये सब क्या किया, ये सबने क्या किया कि बेहतर रणनीति को तय किया, मानक को तय किया। अब महिला शक्ति केंद्र की बात करें, कौशल विकास उद्यमिता मंत्रालय द्वारा ग्राम स्तर पर सशक्तिकरण के लिए कार्यक्रम और संसाधनों का सुगम बनाता है यह योजना। कामकाजी महिला छात्रावास योजना यह लाया, जिससे कामकाजी महिलाओं को बेहतर प्रबंधन दिया जाएगा, बेहतर लाभ दिया जाएगा। फिर महिला मातृत्व लाभ संशोधन 2017 अधिनियम, जहाँ का सवैतनिक मातृत्व अवकाश को बढ़ाकर 26 सप्ताह कर दिया गया। कार्यस्थल में क्रेच सुविधा अर्थात दूध पिलाने की सुविधा अनिवार्य की गई ताकि महिलाएं कार्य के स्तर पर भी सुरक्षित रह सके, सशक्त रह सके, ये सब बातें की गई। अब महिला ई हाट कॉन्सेप्ट लाया गया, तो इसके तहत क्या गया, महिला स्वयं सहायता समूह समर्थन दिए गए, ऑनलाइन विज्ञापन दिया गया, विपणन मंच दिया गया। तो ध्यान रखिएगा, ये सब क्या कहता है कि ये सब महिलाओं को सशक्तिकरण के नए सरकारी पहल पर आप लोग क्या लिखते हैं, कहानियाँ कुछ और लिखते हैं मेंस में। मिशन शक्ति जिसमें लेख में भी बात की गई थी, तो ध्यान रखिए सशक्तिकरण के नए आस्पेक्ट जन्म लिए। इसके अतिरिक्त हम बात करें, मेंस में बात करें अंतर्राष्ट्रीय अभिसमय समझौते की बात करें, महिला के विरुद्ध सभी प्रकार के भेदभाव के उन्मूलन अभिसमय हुआ, जिसमें हम लोग convention on the elimination all forms of discrimination against women, जिसमें सी ई डी ए डब्ल्यू कहते हैं। तो ध्यान रखिए उन्नीस सौ उनासी, उन्नीस सौ उनासी में संयुक्त राष्ट्र द्वारा अंगीकृत यह कन्वेंशन है, जिसके विरुद्ध महिलाओं के विरुद्ध सभी प्रकार के भेदभाव का उन्मूलन करता है। और उन्नीस सौ अस्सी में भारत इसका क्या क्या हस्ताक्षर देश और उन्नीस सौ तिरानवे में इसकी पुष्टि करता है। तो भारत इस कन्वेंशन का हस्ताक्षरता और पुष्टिकर्ता देश भी है। तो ध्यान रखना महिलाओं के विकास के लिए काम काम किए जा रहे हैं। इसके अतिरिक्त देखिएगा महिला बीजिंग घोषणा पत्र एक लाया गया, जिसमें प्लेटफॉर्म पर एक्शन की बात की गई उन्नीस सौ पंचानवे में, जिसमें बेहतर प्रबंधन की बात करें, भारत इसका भी पक्षकार है। तो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर क्या क्या व्यवस्थाएं की जा रही है महिला सशक्तिकरण के लिए। संयुक्त राष्ट्र सशक्त विकास लक्ष्य है, जिसमें बात करते हैं दो हज़ार तीस तक लैंगिक समानता की बात की जाती है। तो सभी महिलाओं को, बालिकाओं को सशक्त करने की बात की जाती है, जिसमें आर्थिक और सशक्तिकरण का उपाय करता है। ये सब बातें कुल मिलाकर की गई है। तो कुल मिलाकर समझने की आवश्यकता है कि कैसे बेहतर प्रबंधन किया जा सकता है। तो इस संदर्भ में चलिए फिर हम लोग इस चीज़ को समझने का प्रयास करें कि लोकतंत्र, जब हम महिलाओं की बात करते हैं तो महिलाओं के सशक्तिकरण के साथ साथ एक नया टॉपिक भी देखने को मिला, लोकतंत्र को बदनाम करने की कोशिश हो रही है। तो आपको आज का क्वेश्चन आपको दे दिया जाएगा। डेली जो आंसर राइटिंग प्रोग्राम है, डेली आंसर राइटिंग प्रोग्राम जो है, आंसर राइटिंग प्रोग्राम, उसके लिए क्वेश्चन आपको ग्रुप में शेयर कर दिए जाएंगे जैसे ही यह वीडियो अपलोड हो जाएगा उसके बाद। चलिए एक नेक्स्ट टॉपिक देखते हैं और इसको फटाफट करने का प्रयास करेंगे। जैसे लोकतंत्र को बदनाम करने की कोशिश की जाए, जनता द्वारा जनता का, जनता के लिए जो शासन का महास्वप्न लेकर लोकतंत्र का शासन विधा आधुनिक युग में सबसे प्रमाणिक बात की जाती है, व्यवहारिक बात की जाती है, विवेक विवेकशील बात की जाती है, उसके स्वीकार की गई है। अब लोकतंत्र की व्यवस्था में, लोकतंत्र की व्यवस्था में चुने हुए प्रतिनिधि सीधे जनता से चुने जाने के शासन संभावना जिम्मेवारी सौंपी जाती है। यह जो लेख है ना, आपको मेंस और एसे में दोनों जगह काम करेगा। जहाँ पर सर्व भवन्तु सुखने की बात करते हैं, आदर्श सक्रिय होता है, सबकी भागीदारी की बात होती है। लोकतंत्र की सफलता के लिए हम लोग क्या करते हैं, जनता के शासन की बात करते हैं, ठीक ठीक पहचान की बात करते हैं, सत्ता के वितरण विकेंद्रीकृत स्वरूप की बात करते हैं। तो ये सब कॉन्सेप्ट लोकतंत्र को मजबूत करता है, लोकतंत्र को स्थापित करने की बात करता है। चुनाव में मतदान में इसकी शुरुआत हुई, इसलिए नियम पूर्वक और समय चुनाव होने चाहिए, ऐसा बात हो रही है। सभी के नागरिकों को सभी मौलिक मानवाधिकार सुरक्षित अक्षुण्ण बनी रही, ये सब बात हो रही है। इसके लोकतांत्रिक शक्ति के संचालन दृष्टि न्यायपालिका, विधायिका, कार्यपालिका, मीडिया चार प्रमुख आधार स्तंभ है। स्वतंत्रता और स्वायत्तता अखंड बनी हुई रहनी चाहिए। समानता, समता और बंधुत्व का क्या है सिद्धांत व्यापक रूप से क्या होना चाहिए, सुदृढ़ होनी चाहिए, स्वीकृत होनी चाहिए, नियम कानून, कानून का राज्य होना चाहिए, ये सब बातें हो रही। जीवन सरकार के जीवन शैली जैसा उपाय होना चाहिए। लोकतांत्रिक व्यवस्था सुचारू रूप से चलाने के लिए सुनिश्चित हर स्तर पर समाज के अधिकाधिक जन भागीदारी होनी चाहिए। ये लोकतंत्र को क्या करता है, मजबूत करता है, व्यापक बनाता है। स्वतंत्रता के बाद क्या हुआ, संविधान में पहला संशोधन जवाहरलाल नेहरू के काल में नेतृत्व में अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता हुई, अंकुश लगाने के लिए 1950 में किया गया। अब स्वतंत्रता पर अंकुश लगाने के लिए संविधान में करीब 80 से ज़्यादा संशोधन कांग्रेस के कार्यकाल में हुए। पर क्या किया जा रहा, अभी बोला संविधान बदला जा रहा संविधान मैंने कल के लेख में भी बताया, ऐसा नहीं कि संविधान बदला नहीं गया, संविधान अब तक 100 से अधिक बार बदली जा चुकी है। बयालीसवां संविधान स्वयं एक मिनी, मिनी संविधान। तो क्या मैंने कॉन्सेप्ट कल बताया था, क्या वर्तमान सरकार उस स्थिति में है जो आने वाले समय में संविधान बदलने की प्रवृत्ति रखती है, सोच रखती है, या कार्यशैली पिछले 10 वर्षों में उसका रहा है, इस संदर्भ में बात हो रही है। अब बात होगी कि आपातकाल लगाना, संविधान को निरस्त करना निश्चय ही लोकतंत्र का गला घोटने जैसा कार्य था। अब यह भी कांग्रेस का काम था। अनेक राज्यों में उठाने गिराने की, अब किसी राज्य में सत्ता ऐसी इसलिए गिरा दी गई कि केंद्र में उसकी सरकार नहीं है, तो इस आधार पर राज्यों की 9 से अधिक राज्यों की क्या सरकारें गिरा दी गई। तो यहाँ पर भी आपको यह असंवैधानिक प्रवृत्ति थी। 370 को लेकर कांग्रेस जिसे मनोवृत्ति प्रदर्शन किया, संविधान की प्रतिष्ठा अनुकूल न की थी। अब ये सब चीज, ये सब चीज़ें बातें हो रही थी, घोटालों का धूम मचा हुआ था। देखिए विचार लेखक के पर संदर्भ तो सही बताए जा रहे हैं ना। लगातार तुष्टिकरण की बात हो रही है, वोट बैंक की बात हो रही है, पंथ मजहब की बात होती है, विभिन्न वर्गों में मुफ्त खैरात की बात होती है, कर्ज माफ़ी की बात होती है, बेहिसाब घोषणाएं होती हैं, कई वित्तीय आधार नहीं दिखता। तो यह संदर्भ सरकार के पूरे समय समग्र विकास का सोचना होता है। इस दृष्टि से कोई विपक्ष विकल्प नहीं दे पा रहा है। यह मैं बार बार आप लोगों को बोलता हूँ, मुफ्त की रोटियाँ जो दी जाती है, मुफ्त की खैरात दी जा रही है, फेवरेज दी जा रही है, उसका अर्थ यह नहीं है कि कोई सरकार अपने वित्तीय जो टैक्स पेयर लोग हैं उसके पैसे को अंधाधुंध बांटते हैं। हाँ, उनको ज़रूर मिलना चाहिए जो संसाधन संसाधन युक्त नहीं है, जो अवसरों का अभाव जिनको है उनको ज़रूर मिलना चाहिए। पर जो संसाधन युक्त है, अवसर उनके पास पर्याप्त है, लग्जरियस लाइफ जी रहे, उनको इस प्रकार की सुविधाएं नहीं मिलनी चाहिए। कुल मिलाकर बात जब की जाएगी तो तथ्य के आधार पर पांचवी जब विश्व की पांचवी अर्थव्यवस्था वाला भारत तीसरे स्थान पर पहुंचने का तत्पर है। तो अब यह आस्था, भाषा, सब सभ्यता, संस्कृति के प्रति हीन भावना नहीं होनी चाहिए। राष्ट्रीय हितों में रक्षा, निवेश रहने वाले भारतीय नागरिक सुरक्षा, अनेक अवसर हमने देखे हैं। महिलाओं के सशक्तिकरण, आदिवासी समुदाय का उत्थान, समाज में अंतिम जन अच्छे जीवन के अवसर मुहैया कराना, शिक्षा को प्रासंगिक बनाना जैसे मुद्दे आपको सही देखने को मिले हैं। अब लोकतंत्र का गठन, अगली लोकतंत्र का गठन होगा तो हमें क्या करना चाहिए? प्रचार माहौल में मतदाताओं को रुझाने के लिए साम, दाम, दंड, भेद, हर तरह की तरकीब अपनाई जा रही है सभी पार्टियों के द्वारा। तो यह कहीं ना कहीं लोकतंत्र को घातक पहुंचाता है। स्टार प्रचारक समान शिष्टाचार को भूलकर दुष्प्रभाव कर रहे हैं, आरोप प्रत्यारोप लगा रहे हैं, बहुत सारा विश्व विश्वविमन कर रहे हैं। तो ये सब कहीं ना कहीं लोकतंत्र को कमज़ोर करता है। लोकतंत्र पर खतरा है संविधान का परिवर्तन, लोकतांत्रिक संस्थाओं का हनन, आरक्षण की व्यवस्था को लेकर भय और संदेह पैदा करना प्रयास होना, लोकतंत्र का मूल स्वरूप कहीं ना कहीं बाधित होता है। ये सब चीज़ें आपको चल समझने की आवश्यकता है। चुनाव आयोग के साथ ईवीएम को लेकर अनावश्यक संदेह, जबकि चुनाव आयोग खुला चैलेंज दे दे रखा है। अब विस्फोट माला के समान देखने को मिलती है, गैर जिम्मेदाराना ढंग से गलत कुछ भी कह देना, भ्रम फैला देना प्रजातांत्रिक मूल्यों के खिलाफ देखने को मिलता है। लोकतंत्र का सबसे बड़ी खासियत यही कि व्यवस्था लोक संभव होती है, यानी लोक या समाज के भीतर उप, उपजने वाली लोक शक्ति ही उसके लिए नियामक होती है। इसका बचाए रखना आवश्यक है। हम सशक्त भारत की बात करते, समर्थ भारत की बात करते, निर्माण कर सकेंगे तभी जब इन सभी हडल को हम क्या करेंगे, पार कर पाएंगे। परिवारवादी, वंशवादी सोच के जगह लोक लोका समस्ता सुखनो भविता और का सर्वसमावेशी भावना लेकर आएंगे, कामना लेकर आएंगे। हमारा ध्येय यही होना चाहिए, सभी का सुख इसी में हो जब बेहतर प्रबंधन की बात होगी। इसलिए इस चीज़ को समझने का प्रयास कीजिएगा कि सत्ता में जब लोकतंत्र की बात की जाती है, लोकतंत्र की बात कर दी जाती है, जनता और सरकार, सरकार जो होती है उसके बीच सेवा की आपूर्ति बेहतर होने, सेवा की आपूर्ति मात्र होती है, इसकी धारणा होनी चाहिए। और सेवा की आपूर्ति में क्या होता है, विधायिका होती है, विधायिका अपने आप स्तर पर काम करे, कार्यपालिका अपने स्तर पर काम करे और न्यायपालिका अपने स्तर पर काम करे।
न्यायपालिका अपने स्तर पर काम करे। और आर्टिकल 50 के तहत जो मंच प्रदान किए गए हैं तीनों के परस्पर संबंधों को उसके अनुसार पर शासन और प्रशासन हो, शासन मतलब प्रशासन हो। लोकतंत्र सिंपल सा यही है। अगर इसको समझ लिए तो बेहतर तरीके से लोकतंत्र के मान्यताओं को स्थापित किए गए। और यहाँ पर सत्ता का अभ्यास, सत्ता का अभ्यास कॉन्सेप्ट जो है वो केवल मात्र क्या होना चाहिए, आपको प्रशासन को चलाने मात्र तक होना चाहिए, चलाने मात्र। जब हम विदेशी शक्तियों की बात करें, सत्ता का अभ्यास जरूर कीजिए। अपने लोगों के बीच, अपने जनप्रतिनिधि, अपने जनता के प्रति अगर सत्ता का अभ्यास करेंगे तो कहीं ना कहीं लोकतंत्र का अमानवीय स्वरूप सामने आएगा। इसलिए आपको लोकतंत्र जीवंत करना है तो जनता और सरकार के बीच सभी सेवाओं की आपूर्ति को प्रत्येक स्तर पर संतुलित करने की आवश्यकता होगी। इसे समझते हुए आज का जो कॉन्सेप्ट है समाप्त करते हैं। कल फिर मिलेंगे नए न्यूज एनालिसिस के साथ। अगर कोई क्यूरी हो तो दिए गए नंबर से बात कर सकते हैं, समस्याओं का समाधान ढूंढ सकते हैं। और आप लोगों को डेली आंसर राइटिंग दिया जा रहा है। कल का आंसर राइटिंग आप लोगों को दिया गया, कुछ बच्चे ने भेजा, आज उसका उत्तर आप लोगों को चेक करके ग्रुप में शेयर किया जाएगा। आज का क्वेश्चन आपको कुछ देर के बाद आपको ग्यारह से साढ़े ग्यारह के बीच में ग्रुप में शेयर कर दिया जाएगा। उसका उत्तर या तो इस नंबर के व्हाट्सएप पर आप लोग शेयर कर दीजिएगा या ऐप पर जाइएगा, ऐप के कम्युनिकेशन ग्रुप में, वहाँ पर yukti ias का ऐप नहीं डाउनलोड जो लोग किया है, yukti ias के वेबसाइट पर विजिट करके वहाँ से ऐप डाउनलोड कर सकते हैं, लिंक ले सकते हैं। आपको बारकोड दिया गया, वहाँ से लिंक डाउनलोड कर सकते हैं, या टेलीग्राम पर लिंक दिया गया वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं, या description box, comment section box सभी जगह लिंक दिया रहता है, आप वहाँ से डाउनलोड कर से आप इस ग्रुप में जुड़कर आप अपना आंसर भेज सकते हैं। चलिए फिर कल मिलेंगे, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।